सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
आइए तो जानते हैं कान के ऑपरेशन के बारे में और डिटेल से। कान के ऑपरेशन में हम जो कान के पर्दे में झिल्ली होती है, उसमें जो छेद होता है, उसको हम नए पर्दे के से बदलते हैं। इस इस ऑपरेशन को हम लोग टिम्पैनोप्लास्टी कहते हैं। ये एक तरह की माइक्रो Surgery होती है। कान के टेम्पल के ऊपर वाले हिस्से में एक झिल्ली होती है, जिसे कहते हैं टेम्पोरलिस फेशिया। इस झिल्ली में से कुछ अंश को हम लेते हैं और इस झिल्ली के अंश से हम नया पर्दा बनाते हैं। इसके साथ साथ कान के अंदर की हड्डी में जो इन्फेक्शन लग गया होता है, उसकी हम ड्रिल मशीन से सफाई करते हैं। इस ऑपरेशन को हम मैस्टोइडेक्टमी का नाम देते हैं। अक्सर हम देखते हैं बहुत दिनों तक पस आने की वजह से कान के अंदर की जो सुनाई की हड्डियाँ होती हैं, जो कि चावल के दानों के बराबर होती हैं, अक्सर वो हड्डियाँ गल जाती हैं। अगर वो हड्डियाँ गल जाएं तो फिर हमें उन हड्डियों को रिपेयर करना पड़ता है या फिर रिप्लेस करना पड़ता है। इस ऑपरेशन को हम लोग ऑसिकुलोप्लास्टी कहते हैं। और अगर हमें इनको रिप्लेस करना पड़ता है तो हमारे पास ऑप्शन होते हैं नेचुरल और फिर आर्टिफिशियल। जो नेचुरल ऑप्शन होते हैं, हमारे कान में जो हड्डियों का अंश बकाया होता है, हम उस हड्डी को यहाँ पे ड्रिल करके बीच में स्पेसर की तरह सेट कर सकते हैं, अथवा हमारे पास कार्टिलेज से हम एक स्पेसर बना सकते हैं जो दोनों हड्डियों के बीच के गैप को पूरा कर सके। और अगर हमें ये नेचुरल सब्सटेंस नहीं मिलता है, जैसे कि रिवीजन ऑपरेशन की स्थिति में, तो हम आर्टिफिशियल इम्प्लांट्स का भी इस्तेमाल करते हैं, जो कि टेफ्लॉन के बने हुए हो सकते हैं या फिर टाइटेनियम के बने हुए हो सकते हैं। इनको हम लोग टॉर्प या पॉर्प के नाम से कहते हैं, माने कि टोटल ऑसिकुलर रिप्लेसमेंट प्रोस्थेसिस और पार्शियल ऑसिकुलर रिप्लेसमेंट प्रोस्थेसिस। आमतौर पे कान की अवस्था के अकॉर्डिंग ये तीनों ऑपरेशन एक एक बार या एक साथ करने की ज़रूरत पड़ सकती है। कई स्थिति में हम देखते हैं कि कान में अगर इन्फेक्शन ज़्यादा होता है तो पहली अवस्था में सिर्फ पर्दा बनाने का काम और कान की हड्डी की सफाई का काम, जिसे टिम्पैनोमैस्टोइडेक्टमी कहते हैं, इसको किया जाता है। और थोड़े समय के बाद जब कान की हड्डी का इन्फेक्शन ख़त्म हो चुका होता है, पर्दा वगैरह अपनी जगह पे बन चुका होता है, तो सुनाई को बेहतर करने का ऑपरेशन किया जाता है, जिसको हम लोग ऑसिकुलोप्लास्टी का नाम देते हैं। Thank you.